Stock market में अगर हम कुछ छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो लॉन्ग टर्म में एक सफल निवेशक और प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Stock4Retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे हम तीन stocks के बारे में बात करेंगे जो कि आने वाले समय में आपको मल्टीबैगर रिटर्न्स दे सकते हैं और साथ ही साथ हम तीन ऐसे stocks के बारे में बात करेंगे जो कि अभी हैं penny stock की कैटेगरी में और देखेंगे कि क्या वो आने वाले समय में आपको मल्टीबैगर रिटर्न्स दे सकते हैं या नहीं, क्या आपको उन stocks में निवेश करना चाहिए या नहीं। तो अगर आप हमारी वीडियो देखते हैं तो आपको यहाँ पे सीखने को मिलता है कि कौन से वो पैरामीटर्स हैं जो कि हम फंडामेंटल एनालिसिस में देखते हैं और कैसे हम ये पता करते हैं कि किस स्टॉक में हमें एक लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए और कौन से stocks ऐसे हैं जिनमें कि हमें एक शॉर्ट टर्म प्रॉफिट मिल सकता है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स के आईपीओ के ओवरऑल डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं, जिसका कि आज था सब्सक्रिप्शन का डे वन। आज की डेट है 29 सितंबर 2020। तो यहाँ पे ओवरऑल सब्सक्रिप्शन हुआ है इसका 1.02 टाइम्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंस्टीट्यूशनल सब्सक्रिप्शंस बिल्कुल भी नहीं हुए। तो ये एक ध्यान देने वाली बात है कि भाई जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने कोई भी सब्सक्रिप्शन या कोई भी यहाँ पे एप्लीकेशन नहीं दी है इस पर्टिकुलर आईपीओ के लिए। ठीक है, नॉन इंस्टीट्यूशनल सब्सक्रिप्शन यहाँ पे 0.18 टाइम्स है और रिटेल सब्सक्रिप्शन की बात की जाए तो 2.87 टाइम्स है। तो यहाँ पे आपको कॉशियस रहना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो रिटेल सब्सक्रिप्शंस ज़्यादा हो रही है और नॉन इंस्टीट्यूशनल और इंस्टीट्यूशनल सब्सक्रिप्शन कम है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये कि भाई हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स जो हैं वो इसमें इंटरेस्टेड लग रहे हैं, बाकी यहाँ पे F I Is, D I Is जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे। यही हाल U T I asset management company का, जहाँ पे ओवरऑल सब्सक्रिप्शन केवल 0.15 टाइम्स हुआ है। इंस्टीट्यूशनल सब्सक्रिप्शन बिल्कुल जीरो है, नॉन इंस्टीट्यूशनल सब्सक्रिप्शन यहाँ पे 0.04 टाइम्स देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पे रिटेल सब्सक्रिप्शन हालांकि 0.28 टाइम्स है। तो सिंस ये पहला दिन था सब्सक्रिप्शन का, तो यहाँ से हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि भाई ओपनिंग डे पे क्या लिस्टिंग गेन्स मिल सकती है या नहीं। आगे एक दो दिन के लिए आपको देखना होगा कि इसके सब्सक्रिप्शंस कैसे होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं हीरो मोटर कॉर्प लिमिटेड की, जो कि है एक ज़बरदस्त स्टॉक। यहाँ पे मिल रहा है तीन हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये के आसपास। इसके सारे पैरामीटर्स, फंडामेंटल पैरामीटर्स बेहतरीन है। आप देख सकते हैं एस एम जी एस एम की लिस्ट में नहीं है, प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं हुई है इसमें, और डिफ़ॉल्ट करने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बहुत ही लो है। आज के डेट में ये मिल रहा है तीन हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये के आसपास और यहाँ पे आज के दिन इसने 2.7% का अपवर्ड मूवमेंट दिया है पिछली डेट से। अब यहाँ पे ओवरऑल पी रेशियो देखिए तो 16.95 का, हालांकि थोड़ा सा ओवर वैल्यूड यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन अगर हम देखें तो ऑटो सेक्टर में जो रिवर्जन देखने को मिल रहा है पिछले कुछ समय से, पिछले कुछ हफ्तों से, ये स्टॉक आपको और भी मूवमेंट दे सकता है ऊपर की तरफ। यहाँ पर डिविडेंड यील्ड देखिए तो ओवरऑल 2.91% के आसपास है। बेहतरीन लॉन्ग टर्म स्टॉक है। इसका ऑल टाइम चार्ट देखेंगे तो आपको क्लियर आइडिया हो जाएगा। यहाँ पे ऑल टाइम चार्ट देखिए, जब भी आपको चांस मिलता है इसमें ज़बरदस्त बाइंग करनी चाहिए। जब भी इसमें गिरावट होती है ये बाइंग के मौके देता है। देख सकते हैं आपकी मार्च के महीने में ज़बरदस्त इसने बाइंग के ऑप्शंस दिए थे। ये करीब 1600-1700 रुपये के आसपास ज़बरदस्त इसमें बाइंग हुई थी। हालांकि जो ओवरऑल ऑटो इंडस्ट्री है उसमें कहा जा रहा है कि भाई आने वाले समय में बहुत ही ज़बरदस्त टफ सिचुएशन देखने को मिल सकती है और इसकी सेल्स में गिरावट हो सकती है। यहाँ पे चाहे टू व्हीलर सेगमेंट हो या फोर व्हीलर सेगमेंट हो, लेकिन यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़बरदस्त है और आने वाले समय में ऑटो इंडस्ट्री में आपको एक ज़बरदस्त रिटर्न्स मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे aerospace and defence industry segment का ये स्टॉक भारत डायनामिक्स लिमिटेड, जिसका की प्राइस है यहाँ पे तीन सौ तीन रुपये के आसपास। इसके यहाँ पे फंडामेंटल पैरामीटर्स देखिए तो एफडी से ज़्यादा रिटर्न्स दे रहे हैं, डिविडेंड यील्ड इनका अच्छा है, एंट्री पॉइंट आप देख सकते हैं कि गुड टू कंसीडर है और A S M G S M की लिस्ट में नहीं, यहाँ पे प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं देखने को मिल रही। पी रेशियो ज़बरदस्त यहाँ पे अंडर वैल्यूड की कैटेगरी में आप कह सकते हैं, तो ज़बरदस्त बाइंग जोन में है ये पर्टिकुलर स्टॉक। ठीक है, डिविडेंड यील्ड देखिए तो तीन परसेंट के आसपास यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है। स्मॉल कैप की बेहतरीन कंपनी है। इसका ऑल टाइम चार्ट यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं कि ऑल टाइम चार्ट हालांकि यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं 23% के आसपास। इसका आईपीओ आया था 2018 के आसपास और ये अभी भी रेंज बाउंड ट्रेड कर रहा है और इसमें आने वाले समय में ये रेंज अगर ब्रेक होता है तो एक आपको अच्छी खासी गेंस मिल सकती है। लॉन्ग टर्म स्टॉक है और ज़बरदस्त स्टॉक है और जैसे कि आत्मनिर्भर भारत के तहत जो इंडियन गवर्नमेंट का ओवरऑल यहाँ पे फोकस है डिफेंस और एरोस्पेस सेक्टर में, तो ये स्टॉक आपको आने वाले समय में एक अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात कर लेते हैं S B I cards and payment services की, जो कि ट्रेड कर रहा है 849 के आसपास। यहाँ पे देख सकते हैं पी रेशियो 60 के आसपास हो चुका है, ज़बरदस्त ओवर वैल्यूड हो चुका है, तो इस प्राइस पे फिलहाल बाइंग नहीं करनी है। आप देख सकते हैं एफडी से ज़्यादा रिटर्न्स दे रहे हैं और यहाँ पे S M G S M की लिस्ट में है, प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग नहीं देखने को मिल रही है। डिविडेंड यील्ड इसका देखिए 0.11% के आसपास है और यहाँ पे देखा जाए तो एक तरह से ये मार्केट लीडर है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, तो इस स्टॉक को तो बिल्कुल आपकी पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए, आपको मिस नहीं करना चाहिए। जिस भी प्राइस पे मिले इसमें बाइंग की जा सकती है। आप देख सकते हैं जब इसका आईपीओ लॉन्च हुआ था, आईपीओ लॉन्च होने के बाद इसमें गिरावट देखी गई थी, लेकिन यहाँ पे गिरावट के बाद इसने एक तरह से डबल बॉटम बनाया और आपको ज़बरदस्त रिवर्जन देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल देख सकते हैं 23% रिटर्न्स दे चुका है जब से इसका आईपीओ लॉन्च हुआ है। हालांकि इस प्राइस पे आपको बाइंग नहीं करनी चाहिए, यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए और अगर आपको सात सौ रुपये से कम मिलता है या अगर आईपीओ लिस्टिंग की प्राइस भी मिल जाती है आपको तो भी इसमें बाइंग कर सकते हैं एक लॉन्ग टर्म पर्पज से। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे कुछ stocks ऐसे देख लेते हैं जिनकी की कीमत सौ रुपये से कम है। तो यहाँ पे ग्यूफिक बायोसाइंसेस लिमिटेड का ये स्टॉक आप देखिए 632 करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन, स्टॉक का पी यहाँ पे 52 का है, तो ये ओवर वैल्यूड है। ओवर वैल्यूड stocks हम बाई नहीं करते हैं, उसको मॉनिटर करते हैं। हम देखते हैं कि जब वो बाइंग रेंज में आता है तभी हम उसमें बाइंग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 52 वीक्स हाई के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो अगर ये 37 के आसपास मिल रहा था और हम इसमें बाइंग ना करते, हम इंतज़ार करते कि भाई और गिरे, तो फिर हम गलत कर रहे होते एक तरह से। आप देख सकते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी कितना ज़बरदस्त है, 27% के आसपास। एवरेज रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले पाँच सालों का 30% के आसपास है, जो कि बेहतरीन नंबर है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे देखिए 0.06% के आसपास, सेल्स ग्रोथ तीन साल का पिछले 12% के आसपास है। और डेप्ट टू इक्विटी की बात की जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि 116 करोड़ रुपए के आसपास यहाँ पे डेप्ट है और करंट एसेट्स केवल दो करोड़ रुपए के आसपास है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे कॉशियस रहना पड़ेगा। और graham number की बात की जाए तो आप देख सकते हैं इक्कीस रुपये का graham number और करंटली ये चार गुना प्राइस पे मिल रहा है। तो ये अभी की सिचुएशन में ओवर वैल्यूड है। तो ओवर वैल्यूड कहने का मतलब है कि भाई इस प्राइस पे आपको बाइंग नहीं करनी चाहिए। ये नहीं कि आपने ग्यूफिक बायोसाइंसेस लिमिटेड का कहीं पे सुना कि भाई स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, इसको बाइंग कर लो, फार्मा सेक्टर का स्टॉक है और आने वाले समय में आपको ज़बरदस्त रिटर्न्स दे सकता है। अगर आप इस प्राइस पे बाइंग करते हैं तो आप एक लंबे समय के लिए इस प्राइस पे स्टक भी हो सकते हैं। यहाँ पे पीजी रेशियो देखिए तो 1.27 का पीजी रेशियो जो कि क्लियरली ये बता रहा है कि इस प्राइस पे ये ओवर वैल्यूड है। पेट्रोस्की स्कोर देखिए तो छः का पेट्रोस्की स्कोर है, तो ये ज़बरदस्त ऑप्शन हो सकता है एक लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन जैसा कि मैंने कहा इस पर आपको एक करेक्ट प्राइस पे बाइंग करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख लेते हैं अगला स्टॉक टीटागढ़ वैगन्स लिमिटेड का ये स्टॉक चार सौ बहत्तर करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन, चालीस इकतालीस रुपए के आसपास ये मिल रहा है, छत्तीस का पीई है तो ओवर वैल्यूड है, थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए। रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए बहुत ही कम है, रिटर्न ऑन इक्विटी एवरेज पिछले पाँच सालों का ये नेगेटिव में रहा है और सेल्स ग्रोथ देखिए पिछले तीन सालों की यहाँ पे बाईस परसेंट के आसपास रही। ठीक है, तो रिटर्न ऑन इक्विटी के टर्म्स में तो ये स्टॉक रिजेक्शन लिस्ट में आता है, लेकिन आगे देखते हैं कि भाई कौन से वो पैरामीटर्स हैं जिनकी वजह से हम इसको कंसीडर कर सकते हैं या नहीं अपने पोर्टफोलियो के लिए। तो यहाँ पे पीजी रेशियो देखिए तो ये भी ओवर वैल्यूड दिखा रहा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड केवल तीन परसेंट के आसपास है और यहाँ पे डिविडेंड यील्ड यहाँ पे zero point seven three percent के आसपास है। और ओवरऑल अगर graham number की बात करें तो तेरह का graham number और करंट प्राइस इसका चालीस रुपये के आसपास। तो ये स्टॉक आपकी पोर्टफोलियो में होने से पहले इसको मॉनिटरिंग में रहना पड़ेगा और मॉनिटरिंग में रहने के साथ ये स्टॉक अगर आपको मिलता है बीस पच्चीस रुपये के आसपास तभी इसमें बाइंग की जा सकती है। ठीक है, तो ब्लाइंडली किसी भी स्टॉक में बाइंग नहीं करनी होती, इसलिए मैं आपको बताता रहता हूँ कि कौन से पैरामीटर्स हैं जिनको कि हमें देखना चाहिए जब भी हम ऐसे stocks में बाइंग करते हैं जो कि आपको लगता है कि आने वाले समय में उसका जो ओवरऑल बिजनेस सेगमेंट है आपको एक अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। यहाँ पे डेप्ट देखिए तो 815 करोड़ का डेप्ट है और 1320 करोड़ रुपए के आसपास एसेट्स हैं। तो ऐसा नहीं कि ये कंपनी कल को बंद हो जाएगी। कंपनी का बिजनेस आप देख सकते हैं कि आने वाले समय में भी ये रहेगा और अगर सेल्स ग्रोथ यहाँ पे ये कंसिस्टेंट रहती है और profitable रहता है ये बिजनेस तो आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकता है। लेकिन जैसे कि हमने बताया, इसमें बाइंग प्राइस आपकी करीब पच्चीस रुपये के आसपास होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख लेते हैं अगला स्टॉक कौन सा है। तो अगला स्टॉक है हमारा दोस्तों यूनिप्लाई इंडस्ट्रीज लिमिटेड का स्टॉक, जो कि चार साढ़े चार रुपये के आसपास मिल रहा है। penny stock की कैटेगरी में आता है। तो penny stock की कैटेगरी अगर हम लेते हैं अपनी पोर्टफोलियो में तो आपने देखा होगा कि डेढ़ से दो परसेंट से ज़्यादा हम अपनी ओवरऑल पोर्टफोलियो का इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए सौ करोड़ से कम है। तो पहली बात तो सौ करोड़ से कम जो मार्केट कैपिटलाइजेशन होती है उसको हम कंसीडर नहीं करते। लेकिन आप यहाँ पे देखें तो बहत्तर करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन और करंट प्राइस चार रुपए का है। तो कह सकते हैं कि एक तरह से यहाँ पे पंद्रह करोड़ से ज़्यादा शेयर्स मार्केट में है। तो पंद्रह करोड़ शेयर्स मैटर करते हैं किसी भी कंपनी में। तो ओवरऑल ये कंपनी कंसीडर की जा सकती है इन्वेस्टमेंट के लिए। यहाँ पे पी रेशियो देखिए तो अंडर वैल्यूड है, तो ये स्टॉक अभी बाइंग जोन में है अपनी। ठीक है, रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 10 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यहाँ पे 14 परसेंट के आसपास। डिविडेंड पेइंग कंपनी है, ज़बरदस्त डिविडेंड पेइंग कंपनी है, 5.58 परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड है। डेप्ट टू इक्विटी देखिए तो 0.48 का डेप्ट टू इक्विटी, डेप्ट केवल 319 करोड़ और करंट एसेट्स यहाँ पे हज़ार करोड़ रुपए के आसपास है। तो ज़बरदस्त ऑप्शन हो सकता है ये इन्वेस्टमेंट के लिए। और वैल्यूएशन के नज़रिए से अगर देखें तो यहाँ पे अड़तीस रुपये का graham number और करंट प्राइस केवल चार रुपये का। तो यहाँ पे ये कंपनी आपकी पोर्टफोलियो में हो सकती है। और ओवरऑल पेट्रोस्की स्कोर इसका देखें तो पाँच का पेट्रोस्की स्कोर है। ठीक है, हालांकि प्रमोटर शेयर होल्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं केवल उन्नीस परसेंट के आसपास है, जो कि एक अलार्मिंग फिगर हो सकता है। और यहाँ पे आपको ये भी देखना होगा कि भाई इसमें ओवरऑल इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग क्या है और इसमें कहीं प्रमोटर शेयर होल्डिंग की प्लेजिंग तो नहीं हो रखी है। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं इसका ऑल टाइम चार्ट। तो ऑल टाइम चार्ट देख सकते हैं कि इसने ज़बरदस्त रिटर्न्स दिए हैं। 2018 के आसपास इसने करीब नब्बे रुपये का यहाँ पे ऑल टाइम हाई टच किया था और उसके बाद से इसमें गिरावट हो रही है। ठीक है, तो ओवरऑल देखें तो 2014 से इसने ज़बरदस्त मल्टी बैगर रिटर्न्स दिए थे इस पर्टिकुलर penny stock ने, और आज की सिचुएशन में वो 2015 2016 के प्राइस पे आ चुकी है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये कि भाई इसमें फिर से बाइंग की जा सकती है इस करंट प्राइस पे, और आपको अगर ये फिर से पुराना 90 वाला स्कोर दे देता है तो एक ज़बरदस्त multi bagger multi fold returns दे के जा सकता है ये। ठीक है, तो प्लाईवुड इंडस्ट्रीज़ की ये ओवरऑल कंपनी है और ओवरऑल आपको अगर इसमें आने वाले समय में सेल्स दिखाई देती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कंपनी अगर आने वाले समय में एक अच्छा परफॉर्मेंस करती है तो आपको एक मल्टीफोल्ड मल्टी बैगर रिटर्न्स दे के जा सकती है। और ये penny stock की कैटेगरी अगर आपकी पोर्टफोलियो में रहती है और आप फॉलो करते हैं penny stock इन्वेस्टमेंट प्लान तो आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिल सकता है स्टॉक में। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और उसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि ये किसी तरह का बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है किसी भी स्टॉक में, ये आपके लिए इन्फॉर्मेशनल वीडियो रहती है ताकि आप भी समझ सकें कि कौन वो पैरामीटर्स होते हैं जो कि हम देखते हैं एज ए Retail इन्वेस्टर किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले।